भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, महराष्ट्राची, कूल स्वामिनी, आई, कुल्जा भवानिना नमन करतो, मात तुल्जा भवानिने यहाँ, शत्रपति सिवाजी महराज को, विजई होने का आशिरवाद दिया था, और आज मैं इस धर्ति पर जनता जनारदन से, और आई तुर्जा भवानि से, आशिरवाद लेने के लिए आया हूँ, आशिरवाद सक्ति शाली भारत के लिए, आशिरवाद विक्सित भारत बनाने के लिए, आपका याशिरवाद ही, आज पुरे देश की गारंटी बन गया है, फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार, भाई और बहनों, ये चुनाव भारत के स्वाभिमान का है, आपने दज साल पहले का समय देखा है, आप आज का भी समय देख रहे हैं, आज दुनिया, उस भारत को जानती है, जो दुनिया के विकास को गती दे रहा है, जिसका चंद्रयान, वहाँ पहुचता है, यहाँ कोई नहीं पहुचा है, जो भारत एक साथ सो सेटलाइट भेजता है, वह भारत जो गगणियान को अंतरिच में बेजने की तयारी कर रहा है, वह भारत जिसने अपनी मेड इन इंडिया कोरोना बैक्शिन बनाई, वह भारत जिसने दुनिया के करोडों लोगों की जान बचाई, वह भारत जो बड़े से बड़े युद्ध से भी गोलाबारी के बीच से अपने नागरिकों को सुरक्षिद निकाल करके लाता है, क्या भाईयों बहनों, पहले ऐसा कभी होता था, पहले ऐसा कभी होता था, आप तो बताएं तो पता चले, पहले ऐसा कभी होता था, पहले ऐसा कभी होता था पहले आतंकी हमला करके बाग जाते थे और कॉंग्रेस की सरकार रोती रहती थी दुनिया भर में जाकरे कहती थी बचाओ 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 पहले जिसे देखो भारत को आँख जिखाता था और कॉंग्रेस की सरकार क्या करती थी अमन की आशा का रागा लापती थी अब आप मुझे बताईए जो सरकार खुद ही कमजोर हो वो देश को कैसे मजबूती दे सकती है क्या कमजोर सरकार मजबूत देश बना सकती है जिसका खुद का ठिकाना ना हो कि न जाने कब गिर जाएगी वो कॉंग्रेस सरकार भारत को नई उचाई दे सकती है कॉंग्रेस पार्टी की एकी पहचान है विश्वासगात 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 मरट बाड़ा की इस धर्ती को भी कॉंग्रेस ने एक ही चीज दी है विश्वासगात विश्वासगात और विश्वासगात कॉंग्रेस साथ साल तक सत्ता में रही लेकिन किसान के खेत में पानी नहीं पहुचा पाई आप मुझे पताईए मरट बाड़ा वाटर ग्रीड परियोजना को किसने रोका था ऐते नहीं चलेगा भई आपको जवाब देना पड़ेगा आप यहां के लोग हैं किसने रोका था किसने रोका था जल युक्तर शिवार योजना को किसने रोका था जिन्नोंने आपका पानी रोका आप उनको बोड़ देंगे क्या साथियों यह मोदी है मोदी समस्याएं टालता नहीं मोदी समस्या से टकराता है हर गर पानी पहुचाना हर खेज पानी पहुचाना यह मोदी का मिशन है और अभी तो मोदी को जिरफ दस साली हुए है दस साल में पानी के लिए जितना का मोदी ने किया है उतना कॉंग्रेस अपने साट साल में नहीं कर पाई आप देखिए सिर्फ पांच साल में ध्यान दीजिए सिर्फ पांच साल में पांच साल में मोदी ने महराश्चा के 75 लाख से जादा गरों को नल से जल का कनेक्शन दिया है मोदी ने हर खेट तक पानी लाने का अब्विरा उठाया हुआ है यहां महराश्चा मां कॉंग्रेस ने 26 सीचाई परियोजनाएं दसकों तक लटका कर रखी थी अब कॉंग्रेस के नेताओं के बंगले में इंडी अगाडी वालों के बंगले में तो पानी आता था वो आपकी चिंता क्यों करते हैं इसलिए उन्होंने आपको अपने हाल पर छोड़ दिया था कॉंग्रेस ने जिन सीचाई योजनाओं को दसकों तक अधुरा रहने दिया उन्हें अब मोदी पुरा कर रहा है इसके अलावा भी मोदी नई सीचाई पर योजनाएं शुरू करवा रहा है यह हमारे साथी एकनाजी, देवेंदर जी, अजित दादा इनके नेप्रुत्व में इसके लिए बहुत तेजी से काम हो रहा है साथी और किसानों से विश्वाद गात का कॉंग्रेस का एक और तरीका रहा है यह तरीका है जूठे पैकेज देने का इस पैकेज का अलाव असली किसान तक पहुंचता ही नहीं है यह पैसा कहां जाता था? यह पैसा कॉंग्रेस का पंजाच्छिन लेता था और मोधी ने ये खेल भी बंद करवा दिया आप सब को पी-एम किसान सम्मान निजी के बारे में पता है इससे तीन लाग करोड रुपिये देश के किसानों को मिले यहाँ धारा सिव के किसानों के खाते में भी आठ सो करोड रुपिये एंडिये सरकार ने बेजे है और आप मुझे पताईए आठ सो करोड रुपिया एक नए पैसे के चोरी की शिकायत आई है क्या एक नए पैसा चोरी हुआ है क्या जातियों कॉंग्रेज की सरकार थी तो किसानों के हिस्से की खाद भी फर्टिलाइजर भी लूट जाती थी केमिकल की फैक्टरियों में चली जाती थी किसानों को यूरिया के लिए लाठिया खानी परती थी लेकिन दस सालों में किसानों को हमने यूरिया की कमी नहीं आने दी पिछले साल ही हमने खाद पर धाई लाठ करोड रुपिय की किसानों को सब्सीड़ी दी है यूरिया की जो बोरी तीन हजार रुपिय की परती है वो आपको मोदी तीन सो रुपिय से भी कम किमत में दे देता है और मोदी से भी इतने पर ही नहीं रुका है आपने नैनो यूरिया और नैनो डैप्ट के बारे में भी सुना होगा हमारे वैज्यानिक एक बोरी खो़खाद की एक बोरी यूरिया की ताकत अब एक बोतल में ले आए है जो काम एक बोरी यूरिया करता है एक बोतल नैनो यूरिया करता है यह आपके बहुत काम आने वाली है साथियों अब सूखा हो ओला वुरुष्टी हो बारिस हो हमारे किसानों पर मौसम की तरह तरह से जो मार पड़ती रही है पहले ऐसे किसानों को सो तरह की मुश्टिले आती थी ऐसे किसानों को पी-एम फसल भीमा योजना से बहुत बड़ी मदद मिली है उन्हें बहुत मामूली प्रिमियम के बड़ले देड़ लाग करोड रुप्या का क्लेम मिला है साथियों आज कॉंगरेस के लोग इंडिया गाडी के लोग किसानों के लिए बड़ी बड़ी बाते तो करते हैं लेकिन इन्होंने क्या किया आज जरा मैं इनका कच्चा चिछा भी खोड़ना चाहता हूँ यह हमारे स्वयबिन किसानों से कहूंगा जरा स्वयबिन के किसान मेरी बात ध्यान से सुने 2014 से पहले दस सालों में सिर्फ बारा हजार करोड रुपिये का दलहन तिलहन कॉंग्रेस सरकार ने खरीदा जबकि बीते दस सालों में मोधी सरकार ने कितनी खरीद की हमने करीब सवाल लाग करोड रुपिये दलहन तिलहन किसानों को MSP के रुप में पहुचाए है यानि एंडिये ने दलहन तिलहन के किसानों को कॉंग्रेस के मुकाबले दस गुना जादा पैसा दिया है और ये तो सिर्फ टेलर है ये तो अभी ट्रेलर है अम मोधी का मिज़न देश को दलहन और तिलहन में आत्मन निर्भर बनाने का है आपको पता है न दाल और तेल खरीदने के लिए हर साल हमारा देश हजारों करोड रुपिये विदेश बेचते है मोधी ने ठान लिया है वो पैसा विदेश नहीं जाएगा मेरे किसान की जेब में जाएगा और इसलिए हम भारत को आत्मन निर्भर बना रहे है साथियों यह हमारा महराश्टा तो सहकारिता की धर्ती है एंडिये सरकार थेती में सहकारिता का दायरा बढ़ाने के लिए लगातार काम कर रही है बीते दस साल में आठ हजार से जादा किसान उत्पात संग एप्पियों बने हैं हमने एक और बड़ा काम किया है हमने दुनिया की सबसे बड़ी पंडारन योजना बनाई है इसके तहट देश में हजारों गोदाम बनाए गए है और इस जिसका इंजिम्मा भी सहकारी संस्थाओं को दिया है साथियों इस ख्षेत्र में जवार की पैदावर होती है मोदी ने इस मोटे अनाच यानि मिलेट्स को स्री अन्न के नाम से पहचान बनाई है मोदी ने संकल पलिया है आपका जो ये स्री अन्न है उसे दुनिया के कौने कौने में डाइनिंग टेबल पर पहुँचाऊंगा और इसका बहुत बड़ा लाप कि हमारे छोटे किसानों को मिलेगा जो जवार पैदा करते हैं आपको खुशी हो की भाई हो जब काम करते हैं तो प्रभाव कैसा होता है अभी कुछ समय पहले अमेरिका के राश्पती ने मुझे अमेरिका आने का निमंतर दिया और उनके वाइट हाउस में बहुत बड़ा भोज समारम किया मैं हिंदुस्तान का पहला प्रदान मंतरी था जिसके लिए इतना बड़ा समारो हुआ लेकिन मज़ा इस बात की है कि अमेरिका के राश्पती बाइडन ने उद्रात को भोजन में सबके टेबल पर ये हमारा स्री अन्न हमारा मिलेट परोसाता सबको ये सूपर फूर्ड के रुपे आज दुनिया में जानने लगाए लोग साथियो मोदी दिन रात काम करता है आपका जीवन बदलने के लिए आपका जीवन बदलने के लिए दिन रात एक कर देता हो और ये इंडिया गाडियो बाले मोदी को बदलने में पूरी साखर लगा रहे है मैं आपका जीवन बदलना चाहता हूँ वो मुझे बदलना चाहते है जिनके गोटाले मैंने रोके है वो मोदी पे गुसा करेंगे ये बहुत स्वाभाविक है वो मोदी को गालिया देते भिरेंगे अन गिनत जूटे अरोप लगाएंगे और आज कल ये इस दिन रात मोदी को गाली देने में लगे हैं देश के लिए क्या करेंगे उसके लिए कुछ नहीं है मोदी को मारो, मोदी को पीटो, मोदी को गाली दो और ये लोग आपको कैसे कैसे डरा रहे हैं कभी कहते हैं कि मोदी आया तो लोकतंत्र चला जाएगा कभी कहते हैं मोदी आया तो समिधान को खतम कर देगा आरक्षन ठीन लेगा ऐसा जूट बोलने की जरुवत क्या पढ़ गई वही आपको क्या आपके पास सच बोलने के लिए कोई जगा नहीं बची साथियों आज पार्लामेंट हो रहा एसेमली हो SC, ST, OBC सबसे ज़्यादे MLC BJP, NDAK सबसे ज़्यादा MLA BJP, NDAK सबसे ज़्यादा MP BJP, NDAK अब उनको लगा ये भी चले गए कि आज इसलिए बलीत आदिवासी पिछडे ये हमारा समर्षन इसलिए कर रहे हैं कि हम जी जान से उनके कल्यान के लिए खप रहे हैं अब इनकी हालत ये है कि जूट नहीं चलता है तो हमारे चहरा उसको उप्योग करके आर्टिफिशल इंट्रिजन्स का उप्योग करके उनकी महबत की दुकान में फेक विडियो पिकने लगे हैं ये फेक विडियो बना रहे हैं मोदी के भाषण को मोदी के आवाज को उप्योग करके नहीं नहीं चीजें गड़ रहे हैं कॉंग्रेस पार्टी इतनी कंगालियत पर पहुँच गई है उसको पराजय का भाईता सता रहा है और कॉंग्रेस माने लिख लो आप लाग कोसिस करो मुझे बताईए भाई हमारे देश में किसी भी पार्टी को सरकार बनानी है तो 272 से ज़्यादा सिटे चाहिए कि नहीं चाहिए किसी को भी भावमत चाहिए तो 272 से ज़्यादा सिटे चाहिए कि नहीं चाहिए ये इनका पूरे गड़बंदन में एक भी पार्टी नहीं है जो दोसो बहतर से ज़्यादा चुनाव लड़ती हो जिनका चुनाव में लड़ने के ये जगा नहीं है वो देश पर कप्जा जमाने के सपने देख रहे है भाईयों बैनों ये जूट की दुकान वाले ये जो फेक वीडियों निकाल करके ताली आप बजा रहे हैं ये इनकी दुकाने बंद होनी चाहिए साथियों कॉंग्रेस की एक और चाल से आपको बहुत सावधान रहना है कॉंग्रेस की नजर अब आपकी मेहनत की कमाई पर पड़ गई है आप मुझे आपको सब को मालूम है मारे देश में हर माबाप जीवन भर मेहनत करके कमा करके बचाने का प्रयास करता है छोटी आई वाला भी माबाप होगा न वो भी कुछ बचाने की कोशिज करता है उसके मन में एक ही बात रहती है कि मरने के बाद संतानों को कुछ दे करके जाना है अब कॉंग्रेज पार्टी ने ये मन बना लिया है और उनके एक फिलोसोफर ने तो गोशना भी कर दी है कि वो ऐसा कर लगाएंगे ऐसा कर लगाएंगे ऐसा टैक लगाएंगे कि अब आप जो कमाया हुआ धन है आपके पास जो श्त्रीधन पड़ा हुआ है जो मंगल सुत्र पड़ा हुआ है अब वो आप अपने बच्चों को नहीं दे पाएंगे आदे से ऊपर ये कॉंग्रेज की सरकार मार लेगी एक्सले करेंगे बोले एक्सले करेंगे मोधी चार करोड गरीबों को पक्के घर दे चुका मोधी ने तीन करोड नए घर बनाने की गारंटी दिये है मोधी स्वामित्व योजना से जमीन से कानूनी जस्तावेच दे रहा है ताकि आपकी संतान संपत्ति के जगणों में न डुबे परिशानी न हो वो माली की हक उसका बन जाए लेकिन कॉंग्रेस क्या कह रही है कॉंग्रेस कह रहे कि वो आपके घर और जमीनों पर चापा मार कर उसका आज़ा हिस्ता आपसे छीन करके अपनी वोट बैंक को बाढ़ देंगे और कॉंग्रेस के इरादे बहुत खतर नाख है यहां जो रेली में हमारी माता ये बेने आई है वो भी सुन लें कॉंग्रेस महिलाओं के गहने मंगल सुत्रत छिनने की तैयारी करके बैठी हुई है क्या यहां बैठी हुई मेरी माता ये बेने ऐसी कॉंग्रेस को कभी श्विकार कर सकती है गया भाई योर बेनो कॉंग्रेस वो पार्टी है जिसे भारत की विरासत से भी सबस्या है आज पान सो साल बाद अयोध्या में भव्य राम मंदिर बन गया आज पुरी दुनिया से राम भक्त आयोध्या जा रहा है लेकिन कॉंग्रेस ने नकली शिवशिना और नकली रास्वादी ने प्रभु राम की प्रान प्रतिश्टा का निमंत्रन भी ठुकरा दिया ऐसे लोग क्या आपके वोट के हकदार है क्या साथ्यों NDA सरकार भारत की विरासत को पुरी शाम से अगली पीडी तक पहुँचाने में जुटी है यहां मात तुल्जा भावानी के मंदिर के विकात के लिए महा यूति के सरकार पुरी भक्ती भाव से काम कर रही है यह मंदिर संबाजी नगर स्वलापूर हाइवे से जुड़ चुका है तुल्जा भावानी के मंदिर को सक्ति पीट एक्स्प्रेस वे से भी जोड़ा जाएगा यहां लातूर से टेमबुनी के बीद भी महा मार्ग मनाया जा रहा है सोलापूर, तुल्जापूर, धाराशिव का रेल मार्ग भी जल्दी पूरा हो जाएगा और इसे आपका सहर बहुत बड़ा जंक्शन हो जाएगा साथियों, एक जमाना था, जब दाराशिव से सिर्फ एक ट्रेन चलती थी आज यह संख्या दो दर्जन तक पहुंच चुकी लातूर की रेल कोट फैक्टरी हो, या फिर टेक्स्टाइल पार्क इसे बड़ी संख्या में रोजगार भी प्यादा हो रहे हैं, साथियों ऐसे हर काम तेज गती से हो, और जल्दी से जल्दी उसके फल आपको मिले, इसके लिए साथ मई को पारी संख्या में बहन अर्थना पाटिल जी के पश्में मतदान करना है बेन अर्थना पाटिल जी के पश्में मतदान करना है और जब आप बेन अर्थना जी को वोड देंगे न, वो वोड सीधा सीधा मोदी के खाते में जाएगा वोड मोदी को मजबूती देगा तो आप जादा से जादा मतदान करेंगे कितनी भी गर्मी क्यों नहों मतदान करेंगे जादा से जादा बूत जीतेंगे भारी बहुमत से जीतेंगे अच्छा मेरा एक और काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे आप लोग जरा हाथ उपर करके बताईए तो मैं बताऊँ मेरा परसनल काम है करेंगे ये चुनावाला काम नहीं है मेरा नीजी काम है करेंगे देखे आप गर-गर जाईएगा और हर गर जाकर के कहिएगा कि मोदी जी आये थे मोदी जी ने आपको नमस्कार भेजा है मेरा नमस्कार पहुचा देंगे बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्वा